नमस्कार प्यारे बच्चों, आज मैं आपको BA सेकेंड ईयर में लगाए हुए छंद के बारे में आपको बता रही हूँ। आपके सिलेबस में अभिज्ञान शाकुंतलम में आए हुए छंद हैं और मैं आपको क्रम से उनके बारे में विवेचन करते हुए बता रही हूँ। सर्वप्रथम हम पढ़ेंगे अनुष्टुप छंद के बारे में, ठीक है। अनुष्टुप छंद क्या है, इसका लक्षण है और आपको देखो लक्षण, व्याख्या, उदाहरण तीनों चीज़ें ही अपनी बुक में वो पेपर होगा आपका, जब आपको तीनों चीज़ें ही लिख कर आनी पड़ेंगी, छंद, छंद का लक्षण, व्याख्या और उदाहरण। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे अनुष्टुप छंद के बारे में। श्लोके षष्ठम गुरुर्ज्ञेयं सर्वत्र लघु पंचमं द्विः चतुष्पादयो ह्रस्वं सप्तमं दीर्घं मन्ययोः। देखिए अनुष्टुप छंद के प्रत्येक चरण में आठ आठ वर्ण होते हैं। श्लोक के षष्ठम गुरुर्ज्ञेयम और छंद के प्रत्येक चरण का षष्ठम जो छठा छठा वर्ण है गुरुर्ज्ञेयम, वो गुरु यानी कि बड़ा दीर्घ मात्रिक होता है, उसको गुरु जानना चाहिए। सर्वत्र लघु पंचमम और पांचवा वर्ण लघु होता है। द्विः चतुः पादयोः ह्रस्वं सप्तमम, दूसरे और चौथे पादयों चरण का सप्तमम सातवां वर्ण ह्रस्वम लघु होता है। दीर्घम अन्ययो, अन्य बचे तो प्रथम और तृतीय चरण का सातवां वर्ण दीर्घम दीर्घ होता है यानी कि गुरु होता है। आप ये जानते ही हो, पहले पढ़ भी चुके हो कि गुरु वर्ण को हम एस इस तरह चिन्ह बनाकर लिखते हैं, लघु को एक डंडा खींच के हम लघु को प्रदर्शित करते हैं। तो समझ लीजिए दोबारा कि अनुष्टुप छंद के प्रत्येक चरण में आठ आठ वर्ण होते हैं। प्रत्येक चरण में छठा वर्ण गुरु और पांचवा वर्ण लघु होता है। दूसरे और चौथे चरण में सप्तम वर्ण लघु होता है। प्रथम और तृतीय चरण में सप्तम वर्ण गुरु होता है। अनुष्टुप छंद को श्लोक भी कहा जाता है। अब हम इसका उदाहरण देखेंगे। अनुष्टुप छंद का उदाहरण है अभिज्ञान शाकुंतलम से इसका उदाहरण लिया है मैंने। तव आश्मी गीत रागेण हारिणा प्रसभम हृतः एस राजेव दुष्यंत है सारंगरेण अतिरहंसा। ठीक है, अब हम देखेंगे इस श्लोक के प्रथम, मैंने आपको बताया कि सभी चरणों के आ, सभी चरणों का छठा वर्ण गुरु और पांचवा वर्ण लघु होता है और दूसरे और चौथे चरण का सातवां वर्ण लघु, प्रथम और तृतीय चरण का सातवां वर्ण गुरु होता है। तो सबसे पहले हम निशान लगाएंगे प्रत्येक चरण के छठा और पांचवा वर्ण, पांचवा वर्ण लघु होता है और छठा वर्ण गुरु होता है। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ, ये है पाँच, हम काउंट करेंगे ता, वा, अस्मि, गीत, रागेण। इसमें आधा वर्ण हम नहीं गिनते हैं, जैसा कि आपको पता है। आधे वर्ण को हम पूर्व वर्ण में ही समायोजित कर लेते हैं। तो त एक वर्ण, वा दूसरा वर्ण, और उसके बाद में मी तीसरा वर्ण, गी चौथा वर्ण और पांचवा वर्ण है त। त लघु है, एक मात्रिक है, इसलिए इसमें हमने निशान लगाया ऋष्वम का। किसका निशान लगाया? ऋष्वम का, ठीक है। और उसके बाद में रा छठा वर्ण है, रा दीर्घ मात्रिक वर्ण है, इसमें इसलिए निशान लगेगा, इसलिए उसमें किसका निशान लगेगा? गुरु वर्ण का। गुरु वर्ण है हमारा, गुरु वर्ण का निशान ऐसे लगता है, ठीक है। और इसके बाद में हम चलते हैं सेकंड चरण में। सेकंड चरण में हारिणा प्रसभम हृत है, हारिणा प्रसभम हृत है, तो हा वन, री सेकंड, रा ना तीसरा वर्ण, प्र चौथा वर्ण और पांचवा वर्ण है से जो कि लघु है। तो लघु वर्ण को हम इससे ही प्रदर्शित कर रहे हैं इस टाइप से। और भम, भय के ऊपर अनुस्वार है, इसलिए दीर्घ मात्रिक हो गया, इसलिए इसको हम करेंगे, इसलिए हम इसको इससे दीर्घ मात्रिक से प्रदर्शित करेंगे। तीसरा चरण लेते हैं, एश दो वर्ण हो गए, रा तीसरा, जय चौथा, वे एक मात्रिक वर्ण है इसलिए इसमें ऋष्व आएगा, ठीक है। और दु है तो एक मात्रिक वर्ण, लेकिन इसका आगे वाला वर्ण आधा है, अर्धमात्रिक आधा है, व्यंजन है, और इसमें कोई मतलब ये आधा वर्ण नहीं है, यानी संयुक्त वर्ण है, और संयुक्त वर्ण को पूर्ण वर्ण में समायोजित करके ये दो गुरु हो जाएगा। इसी प्रकार से अगले चरण में चले, सारंगरेण अतिरहंसा। तो देखिए इसमें ती पांचवा वर्ण है जो लघु हो गया और र के ऊपर अनुस्वार है इसलिए वो गुरु हो गया, ठीक है। तो हमारा पांचवा छठा वर्ण हमने निशान लगा चुके हैं। अब हम सातवां वर्ण देखेंगे कि प्रथम और तृतीय चरण का सातवां वर्ण गुरु होता है, जो छठे के बाद गे दीर्घ मात्रिक है इसलिए इसको हम गुरु से प्रदर्शित करेंगे। इसी प्रकार से तीसरे चरण में या एक मात्रिक है लेकिन उसके आगे संयुक्त वर्ण है, उसको पूर्व में समायोजित करते हुए दीर्घ हो जाएगा, इसलिए उसको दीर्घ से संयुक्त करेंगे, दीर्घ से प्रदर्शित करेंगे। उसी प्रकार हम गए दूसरे और चतुर्थ चरण में, सातवां वर्ण री एक मात्रिक व्यंजन है इसलिए वो लघु हो गया, और है भी एक मात्रिक व्यंजन है इसलिए वो भी लघु हो गया। इस प्रकार से हमारे गण चिन्ह लग जाएंगे और आपको पेपर में उदाहरण में गण गण चिन्ह लगा के आने हैं। तो हमने अब पढ़ा अनुष्टुप छंद।
आगे नेक्स्ट छंद हम देखेंगे आर्या, आर्या छंद, ठीक है। इसका लक्षण है यस्या पादे प्रथमे द्वादश मात्रा तथा तृतीये अपि अष्टादश द्वितीये चतुर्थके पंचदश सा आर्या। देखिए इस छंद में केवल मात्राओं की गणना की जाती है, ये एक मात्रिक छंद है, ठीक है। और आर्य छंद के प्रथम चरण में बारह मात्राएं होती हैं, द्वितीय चरण में तेरह मा, द्वितीय चरण में भी, द्वितीय चरण में अठारह मात्राएं होती हैं, तृतीय चरण में बारह मात्राएं होती है और चतुर्थ चरण में पंद्रह मात्राएं होती है। मैं आपको श्लोक के माध्यम से समझा देती हूँ। यश्यः प्रथमे पादे, यश्यः पादे प्रथमे, जिसके प्रथम चरण में द्वादश मात्रा, बारह मात्राएं तथा तृतीय अपि, तीसरे चरण में भी बारह मात्राएं होती हैं, अष्टादश द्वितीय, दूसरे चरण में अठारह मात्राएं, चतुर्थ के पंचदश और चौथे चरण में पंद्रह मात्राएं होती हैं। सा आर्य, वह आर्य छंद होता है, ठीक है। गुरु को हम दो, गुरु की हम दो मात्रा गिनते हैं और लघु की हम एक मात्रा गिनते हैं। इसका उदाहरण मैं आपको बताती हूँ। शांतम इदम आश्रम पदम स्फूर्ति चे बाहु कुतः फलम इहास्य अथवा भवितव्यानां द्वाराणि भवन्ति सर्वत्र। देखिए इसमें मात्राएं काउंट करेंगे। शांतम, शा द्विमात्रिक वर्ण है इसलिए गुरु, न पूर्व में ही समाजित समायोजित हो गया, संयुक्त वर्ण था। ते लघु, मी छोटी ई की मात्रा है इसलिए लघु, द लघु, म मा आ की मात्रा लग रही है इसलिए गुरु, श्र एक मात्रा के इसलिए लघु, मा लघु, प लघु और दे के ऊपर अनुस्वार है इसलिए गुरु। तो ये आप काउंट कर लो। गुरु की दो मात्राएं तो दो, तीन, चार, पाँच, फिर दो मात्राएं गुरु की सात, आठ, नौ, दस और फिर गुरु की दो मात्राएं बारह। तो प्रथम चरण में बारह मात्राएं हो गई। द्वितीय चरण में आर्य छंद में अठारह मात्राएं होती हैं। तो हम देखेंगे स्फूर्ति चे बाहु कुतः फलम ई हास्य, आधा से है वो पूर्व में ही समायोजित हो गया। फू एकमात्रिक लघु, र लघु, ति लघु, च लघु, ब में द्विमात्रिक शब्द है इसलिए आ की मात्रा है, दीर्घ मात्रिक है तो गुरु, हु में विसर्ग लग रहा है इसलिए गुरु, कु लघु, ते में विसर्ग लगा हुआ है इसलिए गुरु, फ लघु, ल लघु, मी लघु, हा आ की बड़ी आ की मात्रा है इसलिए गुरु, और से भी इसी में समायोजित हो गया आधा से ये गुरु। अब आप सोचोगे यह को गुरु क्यों किया? हम देखते हैं कि छंद के छंद के चरणों का अंतिम वर्ण हम अपनी सुविधा के अनुसार उसको हम गुरु कर लेते हैं, ठीक है। तो आप काउंट कर सकते हैं इसको। लघु की एक एक मात्रा गिननी है और गुरु की दो दो मात्रा गिननी है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, तो आपकी अठारह मात्राएं हो गई हैं।
अब हम चलते हैं ती, तीसरे चरण में। अथवा भवितव्यानाम, अथवा अ एक मात्रिक है, लघु थ लघु वा बढ़िया की मात्रा है इसलिए गुरु, भ लघु वि लघु, ते में आगे संयुक्त वर्ण है आधा वह वो उसमें समायोजित हो जाएगा तो ये गुरु या गुरु और ना गुरु है, उसके ऊपर अनुस्वार भी तो वह वैसे भी गुरु है। अब आप काउंट कर लो, एक दो चार पाँच छः आठ दस और बारह, ये बारह मात्राएं हो गई तीसरे चरण में। चतुर्थ चरण में पंद्रह मात्राएं होती हैं, तो हम देखेंगे द्वाराणी भवंती सर्वत्र, द्वा ल दा आ की मात्रा है वा तो गुरु, रा गुरु, णि लघु, भ लघु, व लघु, वह गुरु हो जाएगा क्योंकि आगे इसके आधा न है तो संयुक्त वर्ण पूर्ण मिल जाएगा तो वो गुरु हो जाएगा। ती लघु, स गुरु हो जाएगी क्योंकि आधा रे उसके आगे है तो वो उसमें समायोजित हो जाएगा तो वो गुरु हो जाएगा। वह भी गुरु हो जाएगा क्योंकि उसके आगे संयुक्त वर्ण है त्रय, तो इसमें आधा तय वह में समायोजित होकर वो गुरु हो जाएगा। और लास्ट का वर्ण हम अपनी सुविधा के अनुसार गुरु कर सकते हैं। तो आप काउंट कर लो, दो चार पाँच छः आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह मात्राएं हो गई। आपको देखिए छंद का लक्षण और उदाहरण याद करने हैं ध्यान से, तभी और आप पेपर में लिख के आओगे तभी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही, इतने ही छंद पढ़ाऊंगी, बाकी अगले छंद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगी।